इस वीडियो में आप supertet 2018 जो कि उत्तर प्रदेश में अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया था, उस प्रश्न पत्र का REASONING का पार्ट देखने जा रहे हैं। सुपरटेट की परीक्षा में REASONING से पाँच प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ पर मैं बता दूँ कि supertet 2018 का जो पेपर हुआ था वो एमसीक्यू टाइप नहीं था, यानी कि very short answer type questions पूछे गए थे और लिख करके आपको उसका जवाब देना था। चलिए शुरू करते हैं REASONING के पार्ट को। पहला प्रश्न पूछा गया था कि संकेत समानुपात के बाईं ओर के दो पदों में वही समानता है जो संकेत समानुपात के दाईं ओर के दो पदों में है। चार पदों में से एक पद लुप्त है, लुप्त पद बताइए। यहाँ पर बोल रहा है कि ये जो समानुपात का संकेत है इसके बाईं ओर जो दो पद हैं इसमें वही समानता है जो इस संकेत के दाईं ओर के जो दो पद हैं उसमें भी वही समानता होगी। तो एक पद जो लुप्त है इसी का मान आपसे पूछा जा रहा है। अगर हम लोग इसमें रिलेशन निकालने की कोशिश करें तो कैसे निकालेंगे आप? यहाँ से देखिए बी के बाद से सी और डी, यानी कि दूसरा ये जो लेटर आया हुआ है, इसके बाद से देखिए सी में अगर हम लोग रिलेशन निकालें तो देखिए सी और आई में, तो सी के बाद से देखिए D E F G H I, यानी कि छठवां लेटर आया हुआ है। उसी हिसाब से अगर ये देखा जाए तो डी का यानी कि पहले के दूसरा लेटर अगर आप निकालेंगे तो देखिए डी के बाद से ई एफ, यानी कि पहला एफ हो सकता है और दूसरा क्या हो सकता है इसका छठवां। तो देखिए ई के बाद से छठवां क्या आएगा, F G H I J K, यानी कि एफ के। प्रश्न में आपसे लुप्त पद पूछा गया था तो लुप्त पद का मान क्या हो जाएगा, एफ के। अगला प्रश्न देखिए, ये ब्लड रिलेशन का प्रश्न है। हालांकि सुपरटेट का जब आप REASONING का सिलेबस देखेंगे तो ब्लड रिलेशन उसमें मेंशन नहीं किया गया, लेकिन अभी तक जो दो सुपरटेट की परीक्षा हुई है दोनों में ब्लड रिलेशन से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये टॉपिक महत्वपूर्ण है, आपको विशेष रूप से ध्यान देना होगा। देखिए क्या कह रहा है कि यदि कमल कहता है, कमल कह रहा है, जो स्टेटमेंट उसने बोला है उसको इन्वर्टेड कॉमा में दिया गया है कि रवि की माँ मेरी माँ की एकमात्र पुत्री है, तो कमल का रवि से क्या संबंध है। यहाँ पर मैं बता दूं ऑप्शंस इस वजह से नहीं दिए गए हैं क्योंकि ये जो परीक्षा हुई थी ये लिखित हुई थी, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि अगर कोई मेल को हम लोग डिनोट कर रहे हैं तो उसके ऊपर हम लोग प्लस लगाएंगे और अगर फीमेल को डिनोट कर रहे हैं तो माइनस लगाएंगे। यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके अलावा अगर जनरेशन समान है तो एक ही लाइन में हम लोग लिखेंगे, और अगर जनरेशन गैप है यानी कि अगर माँ बाप हैं और उसके बच्चों की बात हो रही है तो हम लोग माँ बाप को ऊपर लिखेंगे और बच्चों को नीचे लिखेंगे। यहाँ तक क्लियर। और अगर दो जनरेशन गैप है यानी कि दादा दादी की बात हो रही है, उसके बाद से आ, मम्मी पापा आए होंगे, उसके बाद से बच्चे आए होंगे, तो वहाँ पर दो जनरेशन गैप हो गया, तो मम्मी पापा के ऊपर दादा दादी को हम लोग लिखेंगे। इस कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए इस प्रश्न को हल करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ब्लड रिलेशन के प्रश्नों को सॉल्व करते समय आप कभी पूर्वाग्रह से ग्रसित नहीं होने चाहिए। अब इसका मतलब क्या हुआ, अगर हमने पढ़ा कि कमल और रवि की बात हो रही है तो हमारे मन में तुरंत क्लिक करता है कि कमल और रवि तो लड़के का ही नाम होता है, तो हम लोग इसको मेल मान करके चलते हैं। लेकिन अगर आप REASONING के प्रश्न को सॉल्व कर रहे हैं तो आप इसको लड़का और लड़की नहीं तब तक नहीं मानेंगे जब तक स्टेटमेंट से क्लियर ना हो।
जैसे कि इस प्रश्न में अभी आप चीज़ों को और अच्छे तरीके से समझेंगे। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं। बीच बीच में मैं आपको हिंट देता रहूंगा कि कहां पर आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। जैसे कि देखिए, कमल कहता है, ये वाक्य जो बोला है वो कमल कह रहा है। कमल क्या कह रहा है कि रवि की माँ मेरी माँ, मेरी मतलब कौन? कमल की माँ। रवि की माँ कमल की माँ की एकमात्र पुत्री है। यहाँ पर देखिए, जितना अभी तक हमें क्लियर हुआ उसके बारे में बना लेते हैं। यहाँ पर रवि है, रवि है और उसकी माँ है, रवि की माँ है। देखिए माँ को मैंने ऊपर क्यों लिखा, क्योंकि मैंने बताया था कि माँ बाप जब भी होंगे तो एक जनरेशन गैप हो गया, और रवि की माँ है इस वजह से मैंने उसको रवि से ऊपर लिख दिया, ठीक है। और चूंकि माँ है तो जाहिर सी बात है ये फीमेल होगी, तो फीमेल के ऊपर मैंने माइनस लगा दिया, ठीक है। अगर ये मेल होते, अगर रवि के फादर की बात होती, पिता की बात होती, तो हम लोग उस पर प्लस लगाते हैं। यहाँ तक क्लियर। अब देखिए क्या कह रहा है, रवि की माँ मेरी माँ, मेरी मतलब कमल की माँ की एकमात्र पुत्री है। यानी कि जो कमल है उसकी माँ जो है उसकी पुत्री कौन हो रही है, रवि की माँ हो रही है। यानी कि यहाँ पर देखिए एक और ऐसे लगेगा, और कमल की जो माँ है यहाँ पे ये किसकी माँ थी, ये रवि की माँ थी। यहाँ तक क्लियर। और अब जो हम लोग माँ लिख रहे हैं ये किसकी माँ है, ये कमल की माँ है। यहाँ तक क्लियर। और जब माँ है तो जाहिर सी बात है फीमेल है, तो माइनस मैंने लगा दिया। अब क्या कह रहा है कि मेरी माँ की एकमात्र पुत्री है। अब ये जो है रवि की जो माँ है वो एकमात्र पुत्री है किसकी, ये है कमल की माँ की। यहां मैंने कमल लिख दिया। अब देखिए अब कैसे डिसाइड होगा कि कमल लड़का है या लड़की, तो कमल ये कह रहा है कि रवि की माँ मेरी माँ की एकमात्र पुत्री है। अगर ये पुत्री हो गई तो एकमात्र पुत्री, अगर केवल यही पुत्री है तो जाहिर सी बात है ये लड़का ही होगा, मेल होगा। अब यहाँ पर हम लोग प्लस लगाएंगे, यानी कि अब क्लियर हुआ कि कमल क्या है, मेल है। यहाँ तक क्लियर। देखिए हमने क्या किया कि कमल ये कह रहा था कि रवि की माँ, तो रवि की माँ जो है वो मेरी माँ यानी कमल की माँ की एकमात्र पुत्री है, ठीक है। अगर सिर्फ ये पुत्री है तो कमल जाहिर सी बात है मेल हो गया। अब यानी कि यहां से ये क्लियर हो गया कि कमल और रवि की माँ एक दूसरे के क्या हैं, भाई बहन हैं। क्योंकि देखिए ये एक लाइन में आ रहा है, एक लाइन में आने का मतलब क्या हुआ कि ये एक ही जनरेशन के हैं, यानी कि कमल और रवि की माँ भाई बहन हो गए। अब देखिए क्या पूछ रहा है, तो कमल का रवि से क्या संबंध है, यानी कि जो कमल है वो रवि का क्या लगेगा। तो यहां पर देखिए रवि की मम्मी का भाई रवि का क्या लगेगा, आप अप, आप अपने पर अप्लाई करके देखिए कि आपकी मदर के जो ब्रदर होते हैं, यानी कि आपकी मम्मी के जो भाई हैं वो आपके क्या लगते हैं, मामा लगते हैं। इसी वजह से कमल का रिलेशन रवि के साथ क्या हो जाएगा, मामा लगेगा।
अगला प्रश्न देखिए, बोल रहा है कि श्रेणी four M nine K sixteen I fifteen G का अगला पद कौन सा होगा। अभी सिर्फ आप डिजिट्स पर ध्यान दीजिए, चार नौ सोलह पच्चीस, क्या कुछ इसमें कॉमन दिख रहा है? तो आप कहेंगे बिल्कुल, ये दो का स्क्वायर है, ये तीन का स्क्वायर है, ये चार का स्क्वायर है, ये पाँच का स्क्वायर है, तो अगला पद छः का स्क्वायर कर दीजिए, तो छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसमें फिर ध्यान दीजिए, यहाँ पर देखिए जी के बाद से एच आई यानी कि दो दूसरा पद, दूसरा लेटर ये यूज किया गया। उसके बाद से देखिए आई के बाद से दो अगर जोड़ा जाए तो जे के यानी कि दूसरा लेटर यहाँ पे लिखा गया है, यानी कि अगर के के बाद से दूसरा देखेंगे तो एल एम यानी कि दो दो गैप करके लिखे गए हैं। इसी प्रकार से अगर जी के पहले, अब यहाँ पर देखिए हम लोग इधर से चल रहे थे, अब हम लोग उल्टा चलेंगे, इधर चलेंगे, यानी कि इधर दो प्लस हो रहा था तो इधर जाने पे दो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी कि जी से पहले दो क्या आएगा, ई आएगा। देखिए ई के बाद से एफ और जी दूसरा आ रहा है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स ई आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, यदि किसी गुप्त भाषा में प्रमोशन को five six seven eight seven three two seven one लिखा जाए तो उसी गुप्त भाषा में नोशन को क्या लिखा जाएगा। देखिए हमको ये कोड, इसका कोड दिया गया है और उसी के आधार पर इसका कोड पूछा जा रहा है। इस टाइप के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम इसमें कंपैरिजन करते हैं कि जो अल्फ़ाबेट्स यूज किए गए हैं उसके लिए कौन सा डिजिट इस कोड में यूज किया गया है। जो डिजिट जिस अल्फ़ाबेट के लिए यूज किया गया होता है वहीं इस अल्फ़ाबेट में जो कोड आ रहे हैं यानी जो अल्फ़ाबेट आ रहे हैं उसके लिए वही डिजिट हम लोग लिख देते हैं। चलिए इसको उदाहरण के तौर पे समझते हैं। देखिए जैसे हमें पहले एन का कोड निकालना है तो इसमें देखिए कि एन कहीं आया हुआ है क्या, तो आप कहेंगे कि हाँ यहाँ पर एन आया हुआ है, इसके लिए कोड या क्या यूज किया गया, वन यूज किया गया, तो एन के नीचे हम लोग क्या लिख देंगे, वन लिख देंगे। उसके बाद से देखिए दूसरा लेटर क्या आया हुआ है, ओ आया हुआ है। देखिए यहाँ पर कोई ओ आया हुआ है क्या, देखिए यहाँ पर भी ओ है, यहाँ पर भी ओ है, इसका कोड क्या है, ओ का कोड क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। यहाँ पर भी ओ देखेंगे तो सात ही कोड दिया गया है, तो ओ की जगह हम लोग क्या लिख देंगे, सात लिख देंगे। यहाँ तक क्लियर। अब इसके बाद से टी देखिए कहीं आया हुआ है, यहाँ पर देखिए टी का कोड इन्होंने कितना लिखा है, तीन लिखा है, तो हम लोग टी के जगह पे तीन लिख देंगे। दो बार टी आया है तो दो बार टी तीन लिख देंगे। उसके बाद से देखिए फिर से आई का कोड कहीं आया हुआ है, आई का देखिए यहाँ पर दो दिया गया है कोड, ठीक है, तो आई के जगह पे हम लोग क्या लिख देंगे, दो लिख देंगे। उसके बाद से देखिए ओ की जगह हमने निकाल लिया कि सात आया था तो सात लिख दिया। एन की जगह पर देखिए, एन की जगह पर वन आया था तो हमने वन लिख दिया, यानी कि नोशन का कोड क्या हो जाएगा, one seven double three two seven one आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ये डायरेक्शन का प्रश्न है। इस टाइप के प्रश्न में आपको भाषा बहुत लंबी चौड़ी मिलेगी, लेकिन प्रश्न में कुछ भी दम नहीं होता है। जो भी जैसे बोला गया रहता है आप उसी प्रकार से उसी दिशा में उतने ही किलोमीटर चलते जाएंगे तो आपका उत्तर बहुत आसानी से निकल जाएगा। जैसे कि इसी प्रश्न को देखिए, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर डायरेक्शन बना देता हूँ ताकि हम लोग हिंट ले सकें। यहाँ पर देखिए ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ऊपर नॉर्थ होता है और नीचे क्या होता है, साउथ होता है। यहाँ तक क्लियर। अब देखिए इसी की हेल्प हम लोग लेंगे। यहाँ पर मैं एक रेफरेंस पॉइंट ले ले रहा हूँ और जैसे जैसे मोहन आगे बढ़ेगा उसी डायरेक्शन में भी हम लोग भी आगे बढ़ेंगे। देखिए पहले क्या बोल रहा है कि मोहन पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर चलता है। यहाँ से देखिए पश्चिम किधर है, इधर है बाएं तरफ हमारे, तो हम लोग इधर से पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर पहले चल दिए। मान लिया कि ये तीन किलोमीटर हो गया, ठीक है। अब देखिए क्या बोल रहा है, तीन किलोमीटर चलकर अपनी दाईं ओर मुड़ता है। अब देखिए अगर मोहन का मुंह इस तरफ होगा तो इसका दायां किधर होगा, ऊपर होगा। तो दायां मुड़ करके किधर कितना चल रहा है, चार किलोमीटर चल रहा है। तो यहाँ से मैं चार किलोमीटर ऊपर की ओर चल गया, ये मान लीजिए चार किलोमीटर हो गया, ठीक है, चार किलोमीटर ऊपर चल गया। अब बोल रहा है कि फिर बाईं ओर मुड़कर दो किलोमीटर चलता है। अब यहाँ पर देखिए इसका मुंह ऊपर की तरफ है, अब मुंह ऊपर की तरफ है यानी कि इसका बायां किधर होगा, इधर होगा, ठीक है। तो बाएं कितना चल रहा है, दो किलोमीटर चल रहा है। यहाँ से मान लीजिए दो किलोमीटर ये हो गया। तदुपरांत पुनः बाईं ओर मुड़ करके चार किलोमीटर की दूरी तय करता है। अब इसका मुंह इधर की तरफ है। अब देखिए इसके बाईं ओर बोल रहा है, बाईं ओर किधर होगा, नीचे होगा, यानी नीचे कितना चल रहा है, चार किलोमीटर फिर चल रहा है। अब जब चार किलोमीटर चल जाएगा तो यहाँ पर देखिए ये डिस्टेंस भी चार है, ये डिस्टेंस भी चार है, यानी कि ये वाला जो पॉइंट है इस वाले पॉइंट के बिल्कुल सीधी रेखा में होगा, ठीक है। और उसके बाद से ये पूछ रहा है कि वह अपने चलने के स्थान से कितनी दूर वह किस दिशा में स्थित है। हम लोग चले थे यहाँ से, मोहन यहाँ से चलना प्रारंभ किया था। अब ये वाला बिंदु जो है इस लाइन के बिल्कुल सीधी में है, यानी कि इधर डायरेक्शन कौन सा हो जाएगा, इधर डायरेक्शन हो जाएगा पश्चिम, ठीक है, पश्चिम दिशा हो जाएगा। और दूरी भी पूछा है तो दूरी कितना हो जाएगा, ये तीन किलोमीटर यहाँ पहले आया था और या ये दूरी कितनी होगी, ऊपर देखिए दो किलोमीटर दिया गया, यानी तीन धन दो मिलाकर के कितना हो जाएगा, पाँच किलोमीटर। यानी आपका उत्तर हो जाएगा कि मोहन अपने चलने की स्थान से पाँच किलोमीटर पश्चिम दिशा में आगे बढ़ चुका है, यानी कि उत्तर क्या हो जाएगा, पाँच किलोमीटर पश्चिम दिशा में। दोस्तों यहाँ पर आपका REASONING का पार्ट पूरा कंप्लीट हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। साथ ही अगर आप सुपर टेट की बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो ट्रिक के माध्यम से Career Bit के द्वारा सभी टॉपिक्स को कवर किया जा रहा है, तो आप प्लेलिस्ट में एक बार जाइएगा जिसमें हिंदी के पार्ट, REASONING के पार्ट और ईवीएस के पार्ट, सोशल स्टडी के पार्ट ट्रिक के माध्यम से कवर किए गए हैं। तो आप इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस, अ, Career Bit के प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।